नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल cuet India पर। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, आपके सामने है सर्वनाम। हमने संज्ञा को पढ़ चुका है, संज्ञा के बाद हम लोग लिंग, वचन और कारक को पढ़ लिए थे, उसका झमेला हम लोग खत्म कर चुके हैं। और आज हम लोग सर्वनाम को पूरी तरह से खत्म करेंगे और कल यानी अगले लेक्चर में आपको विशेषण खत्म करा देंगे। समझिए, इतना आसान, आसानी आसानी समझिए, एक एक लेक्चर में आप लोगों का खत्म कराया जा रहा है। तो हम उम्मीद करते हैं कि इससे पहले का जो भी लेक्चर रहा होगा आप सभी को समझ में आया होगा। अगर नहीं भी आया होगा तो कमेंट बॉक्स में आप अपना सुझाव दे सकते हैं कि सर आप इस तरह से पढ़ाएंगे तो हमें समझ में नहीं आएगा, या फिर सर यहाँ पे हमें समझ में नहीं आया तो जब मैराथन लिया जाएगा वहां पे आप सभी को उसको उस टॉपिक को फिर से समझाया जाएगा। ठीक है, यानी आप लोग को एक बार नहीं तीन चार बार पढ़ा देंगे हम। सीयूईटी के एग्जाम से पहले समझिए तीन चार बार रिवीजन करा, करा के ही हम मानेंगे और करा के ही मतलब आप लोगों को हम वहां पे भेजेंगे एग्जाम देने के लिए, क्योंकि आप वहां पे जाएंगे तो पूरी तरह से लगेगा कि हाँ हम तैयार होके जा रहे हैं। इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज हम लोग सर्वनाम पढ़ते हैं। ठीक है, तो सर्वनाम देखिए क्या होता है, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं वहां पे सर्वनाम होता है। जैसे देखिए एग्जाम्पल के थ्रू हम समझेंगे, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। हमें नहीं लगता होगा कि आप सभी को समझ में नहीं आ रहा होगा, मतलब पता ही होगा, पहले से पता होगा कि संज्ञा क्या होता है, सर्वनाम क्या होता है। जैसे देखिए ना, एक एग्जाम्पल आप सभी के सामने लिए हैं। एक जंगल में एक शेर रहता था, शेर बहुत लंगड़ा लिखा गया, ठीक है, तगड़ा मोटा था। शेर जो था वो बहुत तगड़ा और मोटा था, किंतु जब भी वह शेर शिकार करने निकलता, जब भी वह शेर जो है शिकार करने निकलता तो शेर को कोई शिकार नहीं मिलता था, शेर हर बार निराश होकर लौटता था। तो यहां पे देखिए ना, शेर का प्रयोग कितना बार हो चुका है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और पांच बार। तो वाक्य जो है ना पढ़ने में थोड़ा अच्छा लग नहीं रहा है, क्योंकि शेर जो है वह संज्ञा हुआ, तो वही जो शेर है ना, अगर हम इसको सर्वनाम के रूप में लिखेंगे तब देखिएगा वाक्य कितना अच्छा लगेगा पढ़ने में। देखिए, एक जंगल में एक शेर रहता था, शेर बहुत तगड़ा मोटा था। तो यहां पे लिख देंगे कि एक जंगल में एक शेर रहता था, वह क्या लिख देंगे, वह बहुत तगड़ा मोटा था। शेर को काट देंगे तो कितना अच्छा लग रहा है। फिर लिखेंगे किंतु जब भी वह शिकार करने निकलता, शेर की जगह फिर लिख देंगे वह, जब भी वह शिकार करने निकलता तो उसको कोई शिकार नहीं मिलता। तो शेर के जगह शेर को यानी उसको क्या लिख देंगे, उसको कोई शिकार नहीं मिलता था, शेर हर बार निराश होकर लौटता था। तो शेर के जगह पर लिख देंगे वह हर बार निराश होकर लौटता था। तो अब पढ़िए पूरे वाक्य को, कितना अच्छा लगेगा। एक जंगल में एक शेर रहता था, वह बहुत तगड़ा मोटा था, किंतु जब भी वह शिकार करने निकलता तो उसको कोई शिकार नहीं मिलता था, वह हर बार निराश होकर लौटता था। कितना अच्छा लग रहा है पढ़ने में। तो यही होता है सर्वनाम, यानी संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं वह हमारा सर्वनाम होता है। ठीक है, चलिए तो आप सर्वनाम को अच्छे से समझ गए होंगे। अब हम लोग सर्वनाम का प्रकार जानेंगे। तो सर्वनाम के जो दो भेद होते हैं, एक आपका जो भेद होता है वह होता है रूप या उत्पत्ति के आधार पर, और एक होता है आपका प्रयोग या व्याकरण के आधार पर। एक होता है रूप या उत्पत्ति के आधार पर और एक होता है आपका प्रयोग या व्याकरण के आधार पर। तो रूप और उत्पत्ति के आधार पर दो प्रकार का होता है, एक होता है मौलिक और एक होता है यौगिक। यानी मौलिक मतलब मूल सर्वनाम और एक होता है आपका यौगिक सर्वनाम। मूल सर्वनाम जो होते हैं ना वह ग्यारह होते हैं। अभी आप लोगों को अगले स्लाइड में दिखाएंगे कि मूल सर्वनाम क्या होते हैं और यौगिक सर्वनाम क्या होता है। हमें लगता है कि आप अच्छे से इसको समझ पाएंगे, ठीक है। आगे देखिए आपका है प्रयोग या व्याकरण के आधार पर देखेंगे तो छह प्रकार के होते हैं। एक आपका हुआ पुरुषवाचक, जो आप स्वयं होंगे, ठीक है, पुरुषवाचक। अब देखिए इसको याद करिए ना, एग्जाम में ऐसा पूछ देता है निम्न में से सर्वनाम का भेद नहीं है, तीन तो भेद दे देगा, एक न एक मान लीजिए कुछ अलग दे देगा, तो आपको छह याद रहना चाहिए। देखिए पहले याद करिए, हम छह याद करा रहे हैं ना, हम जिस तरह से हम याद किए थे वो आपको हम याद करा रहे हैं। देखिएगा पुरुषवाचक यानी मैं स्वयं पुरुष हूं, ठीक है, आप महिला भी होंगे यानी अगर आप गर्ल्स भी होंगे, फिर भी एग्जाम्पल मान लीजिएगा, ठीक है, कि हम स्वयं पुरुषवाचक, ठीक है, स्वयं मतलब निज, निज मतलब स्वयं, ठीक है, पुरुषवाचक निज। और हम निश्चित में स्वयं है कि अनिश्चित में स्वयं है, यानी कि हम निश्चित में पुरुष हैं कि अनिश्चित में पुरुष हैं, ठीक है। तो एक हुआ पुरुषवाचक, एक हुआ मैं यानी निज, निजवाचक, एक हुआ निश्चित में हम पुरुष हैं ना, तो एक हुआ निश्चित, और अनिश्चित यानी हमें नहीं लगता कि हम पुरुष हैं, यानी अनिश्चित हो गए। एक हुआ कि प्रश्न खड़ा हो रहा है कि हम पुरुष है कि नहीं है, क्या हो रहा है, प्रश्न खड़ा हो रहा है। और एक है संबंध, क्या एक संबंध याद रखिएगा। इसी तरह थोड़ा एक आध दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे ना तो आपको याद हो जाएगा। देखिए ना, हम यहाँ पे नहीं देख रहे हैं, अब देखिएगा पुरुषवाचक यानी मैं, मैं निजवाचक, ठीक है, मैं मतलब निजवाचक, मैं खुद। फिर निश्चित में हम पुरुष है ना, तो नि, क्या निश्चितवाचक, एक हुआ अनिश्चितवाचक। अब भाई प्रश्न खड़ा होता है कि हाँ हम पुरुष हैं कि नहीं पुरुष हैं, तो एक प्रश्नवाचक, एक हुआ संबंधवाचक। छह आपके प्रकार है सर्वनाम के, तो इसको आप याद रखिएगा। एक जो आपका उत्पत्ति के आधार पर है वह है आपका मूल सर्वनाम, और एक आपका यौगिक सर्वनाम है। तो समझ गए ना, एक आपका उत्पत्ति के आधार पर और एक आपका जो है व्याकरण या प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर छह, यही अक्सर क्वेश्चन में इसका पूछ देता है, इसका प्रकार दे देगा, अब कोई वाक्य लिख देगा, अब बोल देगा निम्न में से आ, किस सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, चार ऑप्शन दे देगा, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, निजवाचक। तो वहां पे आप आसानी से कर पाएंगे जब आपको इसका प्रकार पता रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे देखते हैं, आपके सामने है मौलिक सर्वनाम क्या होते हैं और यौगिक सर्वनाम क्या होते हैं, आप सभी के सामने है। देखिए मौलिक सर्वनाम क्या होता है, जो खुद यानी मूल सर्वनाम, ठीक है, मूल सर्वनाम को ही मौलिक सर्वनाम कहते हैं। और जो मौलिक सर्वनाम होते हैं उनकी संख्या होती है बच्चों ग्यारह होती है। कितना होती है, ग्यारह होती है। मैं हो गया, तू हो गया, आप हो गया, यह, वह, जो, सो, कौन, क्या, कोई एवं कुछ। ग्यारह जो है हमारे मूल सर्वनाम है। यानी कोई भी वाक्य का प्रयोग करेंगे हम, कोई भी वाक्य लिखेंगे तो जो संज्ञा होता है, जैसे शेर वाला संज्ञा देखें तो शेर के स्थान पर हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रयोग कर सकते हैं, वह का प्रयोग किए थे, उसको का प्रयोग किए थे, उसी प्रकार हम लोग जो का, सो का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये हमारे मूल सर्वनाम हुए। लेकिन यौगिक सर्वनाम क्या होता है कि अगर लिंग, वचन और कारक के आधार पर अगर इसमें परिवर्तन आ जाए मौलिक में, तो वह हमारा यौगिक सर्वनाम होता है। जैसे देखिए मैं, मैं क्या हुआ आपका मूल सर्वनाम हुआ। अगर हम आ, मैं को लिंग, वचन और कारक के आधार पर चेंज करें तो मैं का हम हो जाएगा, मुझको हो जाएगा कारक के आधार पर, कर्म कर्ता ने कर्म को, मुझको, ठीक है, कारक के आधार पर चेंज कर दिया, मैंने हो गया, मेरा हो गया, मेरी हो गई, हमारा हो गया, हमारी हो गई, ये हमारे क्या हुए, लिंग, वचन और कारक के आधार पर चेंज हुए। हमारा जो यह है वह क्या है, मौलिक है। लेकिन अगर इसको लिख देंगे इन्होंने, इनसे, तो ये हमारे लिंग, वचन, कारक के आधार पर चेंज हो जा रहे हैं, तो हमारे यौगिक सर्वनाम हुए। देखने से स्पष्ट लग रहा है, ये सब छोटा छोटा लग रहा है ना, देखिए देखने से थोड़ा दिमाग लगाइए कि कैसे पकड़े हम, तो देखिए ना देखने में ही छोटा लग रहा है लेकिन सब बड़ा लग रहा है। देखिए मुझको, मैंने, मेरा, मेरी, ठीक है, मैं, तू, आप, यह, वह, सो, जो, सो, कुछ, क्या, कौन, ये हमारा छोटा सा लग रहा है, मूल हो गया। और यौगिक में उसका हो गया, उसके हो गए, उन्होंने हो गए, और वह जो है हमारा मौलिक है, और उसका हो गया, उसके हो गए, उन्होंने हो गए, देखने से यौगिक लग रहा है। तो क्या हुआ, यौगिक सर्वनाम क्या होते हैं, जो मूल सर्वनाम वचन, लिंग, वचन और कारक के आधार पर मूल सर्वनाम को चेंज करके क्या बनाया जाता है, यौगिक सर्वनाम बनाया जाता है, ठीक ना। ये देखिए ना, वह है तो वह है, उसका बना दिए, यानी कारक का प्रयोग कर दिए, उसके हो गए, भी कारक का प्रयोग है, उन्होंने हो गए, ठीक है। तो आप मूल सर्वनाम और यौगिक सर्वनाम समझ गए होंगे। बस समझिए कि मौलिक सर्वनाम कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। कभी कभी क्वेश्चन पूछ भी सकता है आपसे, कई सारे एग्जाम में पूछा भी है कि मौलिक सर्वनामों की संख्या कितनी होती है, तो ग्यारह, बस ग्यारह ही मौलिक होते हैं, बाकी जो होते हैं यौगिक सर्वनाम होते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और आगे आप सभी के सामने है जो छह सर्वनाम थे, कौन कौन, फिर से आप याद करिए, ठीक है, छह को याद करिए, हाथ अंगुली से याद करिए, छह अंगुली नहीं है ना, पांच ही है, एक संबंध, लास्ट में क्या था, संबंध था, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चितवाचक सर्वनाम, अनिश्चितवाचक सर्वनाम, और एक था प्रश्नवाचक सर्वनाम, और एक था आपके सामने संबंधवाचक सर्वनाम। तो जो सर्वनाम होते हैं वह छह प्रकार होते हैं। और संज्ञा का कितने प्रकार होता है, आप पढ़े होंगे, संज्ञा का जो प्रकार था वह था पांच। और आप स्वयं में आप सोचिए कि हमें याद है कि नहीं है, आप थोड़ा याद करिए संज्ञा को, संज्ञा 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 के पांच प्रकार कौन थे? अगर अभी आपको याद नहीं है तो आप पिछला पेज पलटिए और उस पांचों को याद करिए, क्योंकि अक्सर आप संज्ञा और सर्वनाम कंफ्यूज रहेंगे कि सर्वनाम की संख्या कितनी है और संज्ञा की संख्या कितनी है। तो संज्ञा के पांचों आप जो प्रकार है उसको याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए, तो आज हम लोग देखेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होता है? तो जिस सर्वनाम का प्रयोग स्त्री एवं पुरुष दोनों के लिए किया जाता है उसे पुरुषवाचक सर्वनाम बोलते हैं। अब पुरुषवाचक सर्वनाम में सिर्फ पुरुष के लिए नहीं, यहां पर महिला का भी प्रयोग हो सकता है। जैसे देखिए ना, जैसे मैं हो गया, मैं एक छोटी लड़की हूं, मैं एक छोटा लड़का हूं, तो पुरुष भी इसका प्रयोग कर सकता है और स्त्री भी इसका प्रयोग कर सकती है।
तू पागल लड़की है, तू पागल लड़का है, हो गया। आप बहुत सुंदर हैं, आप बहुत सुंदर दिखती हैं, हो गया ना। यह एक लड़की है, यह एक लड़का है, यह एक लाइट है, ठीक है, वह एक एलियन है, ठीक है ना। तो ये जो हमारे पुरुषवाचक सर्वनाम है, इनका प्रयोग हम स्त्री और पुरुष दोनों में कर सकते हैं। यही हमारा पुरुषवाचक सर्वनाम हुआ, ठीक है। अगला आप सभी के सामने है वाक्य प्रयोग। देखिए वाक्य प्रयोग क्या है, तो वाक्य प्रयोग के माध्यम से आप समझ जाएंगे, क्योंकि अभी हम जो एग्जांपल दिए टुटफुटिया एग्जांपल है, ठीक है ना। देखिए मैं कल घर जाऊंगा, तो इसमें मैं क्या है, पुरुष है कि महिला? तो भाई जाऊंगा तो पुरुष हुआ। लेकिन अगर यही रहता कि मैं कल घर जाऊंगी, तो मैं क्या हुआ, यह स्त्री में प्रयोग हुआ तो पुरुषवाचक ही हुआ ना। आगे देखिए है, आप मोहन से बात क्यों नहीं करते? आप क्या है, पुरुषवाचक। आप मोहन से बात क्यों नहीं करती? स्त्री, ये भी पुरुषवाचक। यानी पुरुषवाचक में अब मत समझिएगा सिर्फ पुरुष का ही प्रयोग होगा, महिला और पुरुष दोनों का प्रयोग हो सकता है। यह मेरे घर गया था, यह मेरे घर गई थी, यह क्या हुआ, पुरुषवाचक सर्वनाम। अब महिलावाचक सर्वनाम कुछ नहीं होता, याद रखिएगा। ये नहीं कि यह मार दे स्त्रीवाचक सर्वनाम, जिसे यहां पे दे दिया कि यह मेरे घर गई थी, तो बोलेंगे बच्चों बताइए यह क्या है, तो आप बोलेंगे सर स्त्रीवाचक सर्वनाम। भाई स्त्रीवाचक सर्वनाम कुछ नहीं होता है, महिलावाचक सर्वनाम कुछ नहीं होता है। तो यहां पे आपको आंसर देना होगा क्या, पुरुषवाचक सर्वनाम। भले स्त्री का प्रयोग हुआ हुआ क्या या फिर पुरुष का प्रयोग हुआ हो, सर्वनाम जो होगा वह पुरुषवाचक ही होगा, ठीक है ना। उम्मीद करते होंगे आप अच्छे से समझ में रहे होंगे, क्योंकि हम अच्छा समझा भी रहे हैं, ठीक है ना। आगे देखिए आप सभी के सामने है पुरुषवाचक भी जो होते हैं बच्चे, वह क्या होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, तो एक होता है उत्तम पुरुष, और एक होता है बच्चे मध्यम पुरुष, और एक होता है आपका अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष क्या होते हैं, उत्तम पुरुष जो होता है मैं अपने आप में स्वयं उत्तम, ठीक है ना, यानी कि जो बोल रहा है वह हुआ उत्तम, और जिससे बोल रहा है ना वह हुआ मध्यम, और जिसके बारे में बोल रहा है वह हुआ हमारा अन्य पुरुष। क्या हुआ, अन्य पुरुष। जैसे देखिए यहां पे हुआ मैं, मैं क्या हुआ उत्तम, लेकिन जो सुन रहा है या फिर जिससे हम बोल रहे हैं वह हुआ क्या, मध्यम पुरुष, और जिसके बारे में बात हो रहा है यानी किसी और के बारे में, तो वह अन्य पुरुष हुआ, ठीक है ना। मध्यम में तू और आप हो जाएंगे। जिसके बारे में बात हो रहा है यह और वह हो जाएगा। जैसे मान लीजिए मेरे सामने दीपक सर खड़े हैं, ठीक है, मैं बोलूंगा दीपक सर वह एक लाइट है, क्या बोलेंगे, दीपक सर वह एक पंखा है। तो मैं जो हुआ वह मैं उत्तम हुआ, दीपक सर जो हुए वह मध्यम हुए, और पंखा जो हुआ वह अन्य हुआ, ठीक है। तो जो पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं उनके तीन भेद होते हैं, कौन कौन सा, एक हुआ आपका उत्तम, और एक हुआ मध्यम, और एक हुआ अन्य, ठीक है। जैसे देखिए एग्जाम्पल के थ्रू हम समझेंगे, मैंने तुमको बताया था कि वह घर नहीं जाएगा, मैंने तुमको बताया था कि वह घर नहीं जाएगा, मैंने तुमको बताया था कि वह घर नहीं जाएगा, तो मैंने क्या हुआ, उत्तम पुरुष। तुमको बताया था मध्यम पुरुष कि वह घर नहीं जाएगा, अन्य पुरुष। वह घर नहीं जाएगा, अन्य पुरुष। तुमको बताया था क्या, मध्यम पुरुष। मैंने बताया था उत्तम पुरुष। कितना आसान है, बस क्या आप लोगों को बस पता नहीं रहता है, पढ़े नहीं रहते हैं, यही आप एग्जाम में गलत करके आते हैं। मेरा टारगेट है कि 40 में 40 सही होगा, और यकीन मानिए आप हम पे भरोसा करिए, मैं 40 सही करा के दिखाऊंगा। 40 का तो गारंटी नहीं लूंगा क्योंकि मान अतिशयोक्ति हो जाएगा। 35 प्लस तो कहीं नहीं जाने वाला है। बस आप क्लास को अच्छे से अटेंड करिए, नोट्स बनाइए और बस फटाफट रिवीजन करते रहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखेंगे बच्चों निजवाचक सर्वनाम क्या होता है। तो जो अपने आप में स्वयं होता है निजवाचक होता है। निज मतलब क्या होता है, स्वयं। जैसे देखिए जिस सर्वनाम का प्रयोग कर्ता कारक स्वयं के लिए करता है वहां पे निजवाचक प्रयोग होता है। जैसे देखिए ना आप, आप हुआ स्वयं खुद स्वतः, आपका जो प्रयोग है स्वयं और खुद और स्वतः के रूप में हुआ है, वहां पे निजवाचक सर्वनाम होगा। वाक्य देखिए, दीपक अपने आप खाना बनाता है, क्या लिखेंगे, दीपक स्वयं खाना बनाता है। क्या कौन सा सर्वनाम हुआ, निजवाचक सर्वनाम। स्वयं, अपने आप की बात हो रही है भाई, तो क्या हुआ, निजवाचक। बच्चा अपने आप घर आ गया, बच्चा स्वयं घर आ गया, ठीक है ना, तो क्या हुआ, ये हमारा निजवाचक सर्वनाम हुआ दोनों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे है निश्चयवाचक सर्वनाम हो, यानी कि जहां पर किसी निश्चित वस्तु का बोध हो, निश्चयवाचक। बहुत आसान है, जिस सर्वनाम से किसी वस्तु, व्यक्ति या पदार्थ के विषय में ठीक ठीक और निश्चित ज्ञान हो उसे निश्चित वाचक सर्वनाम कहेंगे। जैसे देखिए यह हो गया, वह हो गया, यह एक पेन है, यह एक बोर्ड है, भाई निश्चित में बोर्ड है, वह एक पंखा है, निश्चित में पंखा है, ठीक है, वह एक बोतल है, निश्चित में बोतल है, वह एक कंप्यूटर है, निश्चित में कंप्यूटर है, वह एक लाइट है, निश्चित में लाइट है, निश्चित वाचक हुआ, ठीक है ना। तो यह एक किताब है, भाई रियली में यह किताब है, निश्चित वाचक हुआ, ठीक है। आगे बढ़िए और आगे देखिए आपका है वह लड़का कल भी आएगा, वह लड़का कल भी आएगा, निश्चित हुआ। यह बच्चा बहुत शैतानी करता है, यह बच्चा जो मेरे सामने खड़ा है बहुत शैतानी करता है, निश्चित हुआ। आगे यह अपनी घर से आया है, यह अभी घर से आया है, जो मान लीजिए दीपक सर हैं, बोलेंगे दीपक सर अभी घर से आया है, यह अभी अपने घर से आया है, निश्चित हुआ। निश्चित में यही है ना, निश्चित वस्तु की बात हो रही है कि यही है, यही वो लड़का है जो भी घर से आया है, ठीक है ना, यही वो लड़का है जो बहुत शैतानी करता है, भाई यही वो क्या लड़का है जो कल भी आएगा, आज आया था ना वो कल भी आएगा, तो निश्चित का बोध रहा बच्चे। आगे देखिए आप सभी के सामने है अनिश्चित हुआ तो क्या होता है, जहां पे निश्चित का बोध नहीं हो। जैसे देखिए ना, कोई आया है, आपके घर कोई आया है, अनिश्चित हुआ। आपके घर vikas sir आए हैं, निश्चित हुआ। आपके घर कोई आया है, अनिश्चित हुआ। मामा जी कुछ लेकर आए हैं, अनिश्चित हुआ। मामा जी संतरा लेकर आए हैं, निश्चित हुआ। भाई संतरा निश्चित है ना, मामा जी कुछ लेकर आए हैं, अनिश्चित हुआ। मामा जी संतरा लेकर आए हैं, मामा जी मिठाई लेकर आए हैं, वैसे मामा जी आएंगे ना मिठाई लेकर, ठीक है ना, मामा जी मिठाई लेकर आए, निश्चितवाचक हुआ। तो आप समझ गए होंगे पुरुषवाचक क्या होता है, निजवाचक क्या होता है, निश्चितवाचक क्या होता है, अनिश्चितवाचक क्या होता है, आप आसानी से समझ गए होंगे। आगे है प्रश्नवाचक, बहुत आसान है। जहां पे देखिए तुम्हारे घर कौन आया था भाई, कौन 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 कौन, प्रश्नवाचक। आगे है तुमने आज क्या खाया था, क्या, प्रश्नवाचक। जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न करने के लिए किया जाता है उसे प्रश्नवाचक। भाई ये तो हमें पता है क्योंकि नमूने से स्पष्ट है भाई, प्रश्नवाचक। हाँ सर पूरा याद हो गया, प्रश्नवाचक पूरा याद हो गया। आगे देखिए आप सभी के सामने है संबंधवाचक, संबंध बताएगा। जैसे देखिए ना, जो जागेगा वो पावेगा भाई, जो जाग रहा है वही पाएगा और जो सोया है वो खोया है। समझ गए? संबंध बता रहा है किसका, जो जाग रहा है उसी का संबंध बता रहा है वो पाएगा, जो सो रहा है उसी का संबंध बता रहा है वही खोएगा। संबंधवाचक हुआ। वह लड़का जिसकी यह किताब है कल आया था, यानी जिसकी यह किताब है ना, किसका बात हो रहा है, लड़के की, संबंध हो रहा है ना जिसकी, जिसकी हम लगाए हैं किसके लिए, लड़के के लिए लगाए हैं, यानी लड़के से संबंध बता रहे हैं कि वह लड़का है जिसकी यह किताब है वह कल आया था। तो ये भी क्या हुआ आपका संबंधवाचक हुआ, ठीक है ना। देखिए वहां पे क्या होगा, जो का प्रयोग होगा, सो का प्रयोग होगा, जिसे, जिसका, जिसके, जिन्होंने, देखिए ना खाली जी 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 ज से स्टार्ट हो रहा है संबंधवाचक में। जो सोएगा वो खोएगा, जो जागेगा वो पाएगा, ठीक है ना। वह लड़का जिसकी यह किताब है वह कल आया था, आज वह आया था जिन्हें हमने कल पीटा था, ठीक है। तो क्या हुआ, संबंध बता रहे हैं हम, जिन्हें से संबंध बता दिए, जिसके से बता दिए, जिसका से बता दिए, ये हुआ आपका संबंधवाचक, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, ये आपके जानकारी के लिए बता रहे हैं, जो कि आपके सर के ऊपर से जाने वाला नहीं है, मतलब जाने वाला है लेकिन हम जाने नहीं देंगे, सर से थोड़ा टच कराएंगे और भगा देंगे, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे देखिए क्या है, कुछ है नहीं वैसे, बहुत आसान है, सरणी इतना बड़ा है कि आप लोगों को थोड़ा डर लग रहा होगा। मैं का रूप मौलिक सर्वनाम के यौगिक रूप लिंग वचन कारक के आधार पर, यानी जो मौलिक सर्वनाम पढ़े हैं ना, मौलिक से यौगिक कैसे बनता है बच्चों, तो लिंग वचन और कारक के आधार पर चेंज होता है तब हमारा यौगिक बनता है, वही है। जैसे देखिए कर्ता के रूप में देखेंगे, यहाँ पे कारक है, यहाँ पे एक वचन का प्रयोग हुआ है और यहाँ पे बहुवचन का प्रयोग हुआ है। तो कर्ता के आधार पर देखेंगे तो कर्ता मान लीजिए हुआ मैं, मैं क्या हुआ एक वचन, लेकिन अगर मैं का बहुवचन पूछे तो वह हो जाएगा हम। मैंने का बहुवचन हमने, मैंने क्या हुआ एक वचन हुआ, और अगर मैंने का बहुवचन बनाना है तो हमने, ठीक है। मैंने इस घर को बनाया है, यानी मैं स्वयं बनाया हूं, लेकिन अगर लगा देंगे हमने इस घर को बनाया है तो हमने में सिर्फ हम नहीं होंगे, बहुवचन हो जाएंगे, यानी कि पांच छह हम लोग मिस्त्री लोग मिलकर बनाए हैं घर को, ठीक है, तो बहुवचन हो जाएगा। आगे देखिए है कर्म के आधार पर देखेंगे तो मुझको, मुझे, मुझे बहुत प्यास लगी है, हमें बहुत प्यास लगी है, बोलेंगे मोहित सर मुझे बहुत प्यास लगी है, तो मोहित सर बोलेंगे कि लीजिए सर पानी पीजिए, तो हम पानी पी लेंगे। क्या करेंगे, हम पानी पी लेंगे।
पानी है भी नहीं, ठीक है, पानी है लेकिन थोड़ा सा है। चलिए, लेकिन अगर बोल दे हम कि मोहित सर हमें प्यास लगी है, तो मोहित सर बोलेंगे सर आप लोग तो बहुत लोग हैं, हम कैसे पिला पाएंगे पानी आप लोगों को, समझ गए, तो बहुवचन हुआ। अगर बोलेंगे करण के आधार पर, यानी करण कारक मुझसे, तो एक वचन हुआ। अगर बनाना होगा बहुवचन तो हमसे हो जाएगा। अगर संप्रदान के लिए, मेरे लिए, मुझको, तो मुझको को हमारे लिए, ठीक है, यानी मेरे लिए कि हमारे लिए, अब मुझको को हमको बहुवचन हो जाएगा, मुझको का बहुवचन हमको हो जाएगा, अब मेरे लिए का हमारे लिए, मुझसे हमसे, मुझसे एक वचन, हमसे बहुवचन, ठीक है। मुझसे कुछ ना पूछिए, मुझसे हिंदी के बारे में कुछ ना पूछिए, पेन भी गिर जा रहा है सर, पेन उठाइएगा थोड़ा। अगर बोल दिया जाए कि हमसे कुछ ना पूछिए, यानी कि हम चार लोग हैं, हमसे कुछ नहीं पूछिए, आप जाइए, बहुवचन हुआ। मुझसे कुछ मत पूछिए, एक वचन हुआ। आगे है मेरा, मेरी, मेरे, यह मेरा पेन है, यह हमारा पेन है, हमारा बहुवचन हुआ, मेरा एक वचन हुआ। आगे है मुझ में, मुझ पर, मुझ पर बहुत कर्ज है, हम पर बहुत कर्ज है, भाई हम इतने गरीब हैं, हम पर बहुत कर्ज है, तो हम पर यानी पूरा फैमिली की बात कर रहे हैं। अगर हम बोलेंगे कि मुझ पर बहुत कर्ज है तो पर्सनली मुझ पर कर्ज है, एक वचन, लेकिन हम पर बोल दिए तो बहुवचन। अगर बोल दिए मुझ में तो एक वचन, हम में, मुझ में बहुत शक्ति है, मैं पहलवान हूं। अगर बोलेंगे ना हम में बहुत शक्ति है, यानी हमारा जो फैमिली है उसमें बहुत शक्ति है, बहुवचन हुआ, ठीक है। तो हमारे हम लोग मैं के रूप का देख लिए। आगे है तू के रूप का, तो तू के रूप को हम लोग कैसे एक वचन से बहुवचन बनाएंगे, तो देखिए कर्ता हुआ, कर्म हुआ। कर्ता में तू, तूने हो गया एक वचन, तू कुत्ता है, ठीक है, लेकिन बोलेंगे तुम कुत्ते हो, एग्जाम्पल है, दिल पे मत लीजिएगा, ठीक है, ले भी लेंगे तो मेरा क्या करेंगे। देखिए अगर बोलेंगे ना तुम, तू बहुत अच्छा विद्यार्थी है, ठीक है, और अगर बोलेंगे तुम अच्छे विद्यार्थी हो तो तुम क्या हुआ बहुवचन, और तू जो हुआ एक वचन। अगर बोलेंगे तूने चोरी की है, तूने नोट्स बनाई है, एक वचन। अगर बोलेंगे तुमने नोट्स बनाया है, तुम सभी ने नोट्स बनाया है, बहुवचन। आगे है तुझको, तुझे एक वचन, तुमको, तुम्हें बहुवचन। हम उम्मीद करते होंगे कि आप सभी इसको समझ पा रहे होंगे, हमें एक एक पढ़ के बताने की जरूरत नहीं है। देखिए पढ़ भी देते हैं, तुझसे एक वचन, तुमसे बहुवचन, ठीक है, तेरे लिए एक वचन, तुम्हारे लिए बहुवचन, तुझको एक वचन, तुमको एक वचन, तुझसे एक वचन, तुमसे बहुवचन, तेरा, तेरी, तेरे, तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे, ठीक है। तुझ में, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, तो तुझ में क्या हुआ, किसी एक लड़की के लिए गा रहे हैं हम, याद रखिएगा, सबके लिए नहीं गा रहे हैं, किसी एक के लिए गा रहे हैं। आगे है तुम में रब दिखता है, तो सारे बच्चों के लिए गा रहे हैं कि तुम सभी में रब दिखता है, बच्चों मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक ना। आगे देखिए, तुम पर बहुवचन, तुझ पर एक वचन। तो तू का देख लिए और मैं का देख लिए कि हम लोग किस प्रकार मौलिक को यौगिक में चेंज कर सकते हैं, यानी एक वचन को बहुवचन में किस तरह से बना सकते हैं। और हम लोग कारक के आधार पर देख लिए कि अगर करण कारक हो तो तुझसे और तुम में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और आगे लगता है बच्चों कि आज का क्लास यहीं तक था, और आज मतलब आज हम लोग यहीं तक सफर करने वाले थे। तो यहीं तक हमारा क्या हुआ, आज एक वीडियो हमें लगता होगा 25 से 30 मिनट का बना होगा, और सर्वनाम को हमने खत्म किया कि जो कि सब समझिए सबसे बड़ी बात थी कि सर्वनाम को कैसे याद किया जाए। अक्सर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, और 20 से 25 मिनट का लेक्चर है, आप सर्वनाम को अच्छे से पढ़ सकते हैं। अगर समझ में नहीं भी आया होगा तो आप दोबारा इसको अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। और बस बच्चे मेहनत करते रहिए, मंजिल आई मंजिल को भूलना नहीं है, मंजिल बहुत दूर है, ठीक है। एक बच्चा जो वायरल हुआ है ना कि मंजिल को भूलना नहीं है दोस्तों, मंजिल को भुलाकर जिया तो क्या जिया, अगर दम है तुझमें तो उसे पाकर दिखा, लिख दे खून से उस अपनी किस्मत की कहानी, अब बोल उसको दम है तो मिटा के दिखा। कितना अच्छा मोटिवेशन दे रहा है, लेकिन उसका मजाक बना देते हैं लोग। कहीं भी आप देखेंगे, कहीं भी सोशल मीडिया पर उस बच्चे के संबंध में अगर देखेंगे तो कहीं भी आपको पॉजिटिव कमेंट नहीं मिलेगा, सिर्फ नेगेटिव कमेंट मिलेगा, क्योंकि उसका जो उम्र है ना, उम्र का दोष है, उसका दोष नहीं है ना। चलिए इसी के साथ आप सभी से मैं अलविदा लेता हूं, मिलूंगा अगले लेक्चर में विशेषण के साथ। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद एंड आप सभी को जय हिंद।